नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा। मैं rakhi sharma, आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, लेके हाजिर हूँ आप सबका मन पसंदीदा प्रोग्राम यादों का सफ़र, यानी कि यादों को ताज़ा करता सफ़र। अक्सर हम लोग जब कोई भी कहानी सुनते हैं, स्टोरी सुनते हैं, तो उसमें डूब जाते हैं, उस किरदार में डूब जाते हैं, रिलेट करने लगते हैं कहीं ना कहीं उस किरदार से खुद को। ऐसा लगता है कि ये कोई कहानी नहीं, सच्चाई है। और जब बात हो सच्ची कहानी की तो इंटरेस्ट और भी ज़्यादा आ जाता है, और ख़ासकर उन लोगों की जो हमारे दिल के बेहद करीब होते हैं। जी जनाब, मैं बात कर रही हूँ फिल्मी हस्तियों की, जो कि हमारे दिल के और हमारी ज़िंदगी के बेहद करीब हैं। हम उनसे कहीं ना कहीं, कभी ना कभी उनके किरदार से खुद को किसी न किसी मूवी में रिलेट करते रहते हैं, मगर हमेशा हम उनकी पर्दे के पीछे की ज़िंदगी को भी जानना चाहते हैं। तो यही तो है हमारा प्रोग्राम यादों का सफ़र, जिसमें हम आपको आपके मन पसंदीदा अभिनेता अभिनेत्रियों, फिल्मी हस्तियों के पर्दे के पीछे की ज़िंदगी भी बताते हैं। तो जनाब, लेके हाजिर हैं यादों का सफ़र एक ऐसी अदाकारा के साथ जिसने अपनी ज़िंदगी के लगभग छः दशक फिल्म इंडस्ट्री को दिए। वैसे तो फिल्म इंडस्ट्री में बहुत सी खूबसूरत अभिनेत्रियां हैं जिन्होंने अपनी अदाकारी से, अपने अभिनय से अमिट छाप छोड़ी है। ऐसी ही एक अदाकारा है जिन्होंने अपने अभिनय से अपना एक खास स्थान बनाया फिल्म इंडस्ट्री में। हालांकि वो मेन लीड में नहीं होती थी, मगर उस समय कोई भी मूवी उनके बिना पूरी नहीं होती थी। सहायक किरदार निभाती थी, उसमें जान डाल देती थी, कभी माँ का तो कभी बहन का तो कभी ननद का, और वैम्प के रोल में तो वो थी माहिर। तो जनाब, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, नायाब खूबसूरती की मलिका shashikala की बातें होंगी आज हमारे प्रोग्राम यादों का सफ़र में। shashikala वैम्प के रोल को भी जीवंत कर देती थी और बहन ननद बनके भी कहीं ना कहीं खलनायिका का मसाला झोंक ही देती थी। तो जनाब, आज हमारे प्रोग्राम यादों का सफ़र में लेके हाजिर हैं shashikala की ज़िंदगी का ब्यौरा, कुछ पर्दे का तो कुछ पर्दे के पीछे का। shashikala, जिनका पूरा नाम था shashikala ज्वालकर, इनका जन्म सोलापुर में हुआ, एक महाराष्ट्रियन परिवार में। टिपिकल महाराष्ट्रीय फैमिली से ये बिलोंग करती थी। इनके पिता का नाम था अनंत राव ज्वालकर।
इनके पिता कपड़े के व्यापारी थे और इनकी माता गृहिणी थी। इनका अच्छा खासा बिजनेस था कपड़े का और इनका बचपन बहुत ही अच्छा बीत रहा था। मगर उस समय उनके पिता के एक छोटे भाई भी थे जिनसे वो बेहद प्यार करते थे। उनकी पढ़ाई के लिए, उनको एक बेहतर इंसान और करियर में स्टैंड करवाने के लिए, पढ़ने के लिए विदेश भेज दिया और लगभग अपनी काफ़ी जमा पूंजी अपने भाई की स्टडीज़ पे लगा दी। कुछ कर्जा लेकर तो कुछ जो भी इनकी जमा पूंजी थी, इस आशा में कि उनका भाई जब पढ़ लिख कर विदेश से वापस आएगा तो उनके बिजनेस में, उनके व्यापार में उनकी मदद करेगा, उनको बढ़ाने में उनकी मदद करेगा। इस तरह दोनों भाई मिलकर अपना व्यवसाय और जमा लेंगे और पूरे देश में फैला देंगे। मगर इंसान सोचता कुछ और है और होता कुछ और है। उनका भाई विदेश से आया और आते ही उसने शादी कर ली और मुंह मोड़ लिया। सारा कर्जा उन पे पड़ गया, कर्जा लौटा ना पाए और वो दिवालिया हो गए, बैंकरप्ट हो गए। बदकिस्मत shashikala को पाँच साल की उम्र में ही फाइनेंशियल प्रॉब्लम का, आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ा। कहाँ एक व्यापारी पिता की बेटी और कहाँ सड़कों पे आ गए एकदम से। अभी तो घर में चूल्हा तक नहीं जलता था, बहुत तंगी हो गई थी, यहाँ तक कि खाने पीने के लाले पड़ गए थे। इसी कारण shashikala को लगभग पाँच वर्ष की आयु में ही काम करना पड़ा। तो shashikala जी पाँच वर्ष की आयु में ही मेला आर्टिस्ट का काम करने लगी, लोकल प्रोग्राम में डांसिंग तथा एक्टिंग करने लगी, जिनसे इन्हें कुछ पैसा मिल जाता था, जिनसे उनके खाने का जुगाड़ तो हो ही जाता था। दिवालिया होने के बाद जब घर बार सब छिन गया तो उनके पिता अपने दोस्त के यहाँ जाकर रहने लगे। तो shashikala पहले तो उनके घर के काम करती थी, बर्तन सफाई का काम करती थी और उससे फ्री होने के बाद वो स्टूडियो के आसपास चक्कर लगाती थी कि शायद कहीं उन्हें कोई काम मिल जाए, कोई मूवी मिल जाए जिससे इनकी ज़िंदगी बदल जाए। ऐसे ही वो रोज़ स्टूडियो के चक्कर लगाया करती थी। एक बार सिंगर नूरजहां ने उनको देखा, उनकी नज़र जब shashikala पर पड़ी तो उन्हें वो बेहद पसंद आई और उन्होंने अपने पति से उसके बारे में बात करी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नज़र पड़ी सिंगर नूरजहां की उन पे। उस समय नूरजहां अपने पति के साथ एक मूवी बना रही थी। मूवी का नाम था जीनत, जिसमें उनकी बेटी के रोल के लिए एक चाइल्ड आर्टिस्ट की ज़रूरत थी।
जिसकी खोज चल रही थी। पर नूरजहां की जैसे ही shashikala पर नज़र पड़ी तो वो इम्प्रेस हो गई और उन्होंने उनको ये चांस देने का फैसला कर लिया। उनके पति शौकत हुसैन ने shashikala को अपने स्टूडियो में बुलाया ऑडिशन के लिए, इंटरव्यू के लिए। किरदार था एक उर्दू भाषी की लड़की का बचपन का। जब शौकत हुसैन जी ने उन्हें कुछ बोलने को कहा तो shashikala जी ने कहा, खाली पीली कार्ड को बात करने का। उनका ये टिपिकल महाराष्ट्रियन एक्सेंट। सब खुश तो हुए, मगर उर्दू भाषी लड़की के किरदार में वो बेहद फिट नहीं बैठ रही थी। ये सुनकर सब हंस पड़े। नूरजहां के दिल में घर कर गई थी। इसके साथ साथ शौकत हुसैन जी को भी shashikala बेहद पसंद आई थी। जीनत में तो खैर उन्हें काम ना मिल पाया, मगर नूरजहां और शौकत हुसैन ने उन्हें आगे काम देने का वायदा किया। उसी समय एक कंपटीशन था, कव्वाली कंपटीशन था, जिसमें उन्हें श्यामा और शालिनी जैसे उस समय के पॉपुलर चाइल्ड आर्टिस्ट के साथ काम करने का मौका मिला। इस कव्वाली कंपटीशन में उन्होंने भाग लिया और श्यामा और शालिनी जैसे उस समय के पॉपुलर चाइल्ड आर्टिस्ट को हराकर 25 रुपए का इनाम जीता और कंपटीशन विनर बनी हमारी shashikala जी। कव्वाली कंपटीशन जीतने के बाद shashikala को नूरजहां और शौकत हुसैन ने अपने स्टूडियो में रख लिया 400 रुपया महीने की सैलरी पर। अभी उनके घर में हालात सुधरने लगे थे, चौका चूल्हा जलने लगा था, खुशी का माहौल होने लगा था और खाने पीने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, अच्छा समय व्यतीत होने लगा। मगर कुछ समय बाद जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ, बंटवारे के बाद जब नूरजहां तथा शौकत हुसैन पाकिस्तान में शिफ्ट हो गए तो shashikala फिर से अपनी वही गरीबी की हालत में आ गई। उनका काम छिन गया था उनके जाने के कारण। उनके घर में फिर से आर्थिक तंगी आ गई, मगर उनकी अभी तक आइडेंटिटी बन चुकी थी फिल्म इंडस्ट्री में, जिस कारण उनको मूवीज़ भी मिलने लगी। उन्होंने मूवीज़ करनी शुरू कर दी, सहायक किरदार के रोल निभाने। अभी तक shashikala काफ़ी सेटल हो गई, सहायक किरदार के रोल उनको काफ़ी मिल रहे थे और उन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी मूवीज़ दी फिल्म इंडस्ट्री को, जैसे कि अनपढ़, खूबसूरत, गुमराह, कानून, जुगनू जैसी मूवीज़ दी। मगर उन्हें इस बात का मलाल था कि श्यामा शालिनी जैसे चाइल्ड आर्टिस्ट जिन्हें इन्होंने कव्वाली कंपटीशन में हराया, जीत हासिल करी और कंपटीशन विनर बनी, उन्हें मेन लीड के रोल मिल रहे थे और shashikala जी को साइड हीरोइन का या फिर सहायक कलाकार का। खैर, shashikala जी ने उसमें भी अपनी एक अमिट छाप छोड़ी। जैसा कि मैंने बताया, अनफॉरगेटेबल मूवीज़ दी उन्होंने फिल्म इंडस्ट्रीज़ को। इसके साथ-साथ उन्होंने टीवी में भी काम किया। सोनपरी तथा जीना इसी का नाम है जैसे सीरियल्स में काम करके अपना दबदबा फैलाया। shashikala 19 साल की थी जब उन्हें प्यार हो गया। प्यार तो सबकी ज़िंदगी में आता ही आता है एक बार, ऐसे ही shashikala जी को भी हो गया। उस समय के फेमस सिंगर के एल सहगल के रिलेटिव थे ओ पी सहगल, जिन्हें ये एक पार्टी के दौरान मिली और उनमें प्यार हो गया, मिलने लगे और जल्द ही दोनों ने शादी का फैसला कर लिया। shashikala भी बहुत मेहनत कर चुकी थी ज़िंदगी में। 5 साल की उम्र से उसने घर के चूल्हे के लिए काम करना शुरू कर दिया था। अब वो भी सेटल हो जाना चाहती थी लाइफ में और खुशनुमा ज़िंदगी अपने परिवार के साथ बिताना चाहती थी, इसलिए उन्होंने जल्द शादी कर ली और शादी के बंधन में बंध गए। इस शादी से उन्हें 2 बेटियां हुईं, रेखा और शालिनी। दोनों बेटियां बहुत प्यारी थी, मगर किस्मत उनके पति ओपी सहगल का बिजनेस फेल हो गया। घर को फिर से आर्थिक तंगी ने घेर लिया। कहाँ shashikala ये सब छोड़ के अभी अपनी लाइफ में सेटल होने वाली थी, शांति से रहना चाहती थी, कहाँ उन्हें फिर से उन्हीं काम में लगे रहना पड़ा, फिल्मों में काम करना पड़ा। लगभग दो-दो शिफ्ट करनी पड़ती थी उन्हें अपने घर का खर्चा चलाने के लिए। आर्थिक तंगी के कारण पति-पत्नी में आए दिन झगड़े होने लगे, जिस कारण उन्होंने अपनी बेटियों को बोर्डिंग भेज दिया। मगर बोर्डिंग भेजने के बाद भी ये झगड़े सुलझ नहीं पाए और दिन ब दिन दोनों की फैमिली लाइफ काफ़ी ख़राब होती जा रही थी। shashikala बेहद तंग आ गई थी अपनी ज़िंदगी में। कहते हैं कि जब प्रॉब्लम हद से ज़्यादा बढ़ जाती है तो इंसान शांति पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। एक बार मूवी गुमराह की शूटिंग के दौरान उनका एक विदेशी शख्स के साथ प्यार हो गया और वो उसके झांसे में आकर अपने पति तथा बच्चों को छोड़कर विदेश भाग गई। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि ये उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। वहाँ जाकर उन्हें दर बदर धक्के खाने पड़े, अपमानित होना पड़ा, प्रताड़ित होना पड़ा, यहाँ तक कि सड़कों पर भी सोना पड़ा। उन्हें बुरी औरत के नाम से जाना जाने लगा। पति से तो वो अलग हो ही चुकी थी, मगर कहीं ना कहीं उन पे बुरी औरत का लेबल भी लग गया। वो कहते हैं ना कि हमेशा पर्दे के आगे दिखने वाला ही सच नहीं होता, पर्दे के पीछे भी बहुत कुछ होता है जो हम नहीं जानते।
कैमरा, लाइट जब बंद हो जाते हैं, अंधेरा हो जाता है। वैसे ही इन सुपरस्टार्स की लाइफ में भी अंधेरा होता है काफ़ी, जो हमें उनकी रियल लाइफ स्टोरी जानकर ही पता चलता है। जब वो वापस आई, धीरे धीरे वो अपनी ज़िंदगी में सेटल हुई, अपनी माँ के पास रही। उनकी बेटी को कैंसर हो गया, जिसके चलते वो बेहद उदास रही। उन्होंने हर कोशिश करी उसका इलाज करने के लिए, उसे बचाने के लिए। अगर कोशिश इस कदर करने के बाद भी जब भगवान की इच्छा ना हो तो वो नहीं हो पाता। उनकी बेटी जल्द ही भगवान को प्यारी हो गई। तो देखिए shashikala की ज़िंदगी में कितने उतार चढ़ाव आए, मगर फिर भी उन्होंने छः दशक दिए इस फिल्म इंडस्ट्री को, अपनी अदाकारी से संजोया फिल्मों को, फिल्म इंडस्ट्री को, अपने होने का एहसास दिलाया, अपने अभिनय प्रतिभा की झलक दिखाई। 4 अप्रैल 2021 को shashikala ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया और सो गई जाकर भगवान की गोद में, रुखसत हो गई इस दुनिया से। दे गई ढेर सारी सुनहरी यादें हमें फिल्मों के रूप में, अपने होने के एहसास के रूप में। आज भी जब मूवीज़ देखते हैं उनका हंसता खिलखिलाता चेहरा दिखता है, मगर इसके पीछे उन्होंने क्या दुख दर्द सहे वो आज हमने जाने प्रोग्राम Yaadon Ka Safar में। दुआ करते हैं भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, सुकून दे, वो जहाँ भी हैं खुश रहें। तो आशा करती हूँ आपको हमारा ये प्रोग्राम Yaadon Ka Safar बेहद पसंद आया होगा। जल्द मिलेंगे हमारे प्रोग्राम Yaadon Ka Safar के नेक्स्ट एपिसोड में एक नई दास्तां और नए किरदार के साथ। तब तक के लिए किसी भी इन्फो के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं info at JUS broadcasting dot com पे। तब तक के लिए खूब सारा प्यार और ढेर सारा इंतज़ार। धन्यवाद।